दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके ही चैनल Usha Ki Kiran में। आज हम बात करेंगे 2020 में एक नए टिप्पर को कंपनी ने लॉन्च किया है जो कि आइशर 2055 टिप्पर के नाम से आता है। दोस्तों ये जो टिप्पर है BS6 श्रेणी का एक ट्रक है जिसकी हम Price, Mileage, Specifications हर चीज़ के बारे में आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसके ग्रॉस व्हीकल वेट की। 6950 केजी का इसका ग्रॉस व्हीकल वेट है। 1.8 मीटर वाइड आपको यहाँ पर केबिन मिलता है। आइशर का पेगासस फैमिली वाला केबिन मिलेगा, जिसके सामने की साइड में आपको काफ़ी खूबसूरत हेडलाइट्स और इंडिकेटर्स का जो कॉम्बिनेशन है वो देखने के लिए मिल जाता है। Eicher Pro 2055T की बैजिंग, Eutech6 की भी बैजिंग आपको देखने के लिए मिलती है। साथ ही आपको मिलती है यहाँ पर काफ़ी खूबसूरत DRLs, जो कि आपकी विजिबिलिटी को दिन में भी काफ़ी दूर तक दिखाती है कि आपकी गाड़ी रोड पर चल रही है। दोस्तों बात करते हैं इसकी साइड प्रोफाइल की। यहाँ पर आपको टायर के बारे में बताएं तो साढ़े सात बाई सोलह, सोलह प्लाई रेटिंग वाले आपको लगभग इस गाड़ी के अंदर छः टायर मिल जाते हैं और एक स्पेयर व्हील, यानी कि टोटल आपको सात टायर इस गाड़ी के अंदर मिलते हैं। दोस्तों व्हील बेस की बात करें तो यहाँ पर आपको सत्ताईस सौ सत्तर एम एम का व्हील बेस मिलता है। केबिन आपको यहाँ पर डे कैब मिलता है, जिसको कि आप टिल्ट भी कर सकते हैं जब भी आपको कभी ज़रूरत होती है अपनी गाड़ी के बारे में किसी भी प्रकार की जांच पड़ताल करने की। यहाँ पर दोस्तों आपको इस गाड़ी को आप केबिन विद चैसिस भी ले सकते हैं, केबिन विद बॉक्स जो पीटीओ है उसके साथ में भी ले सकते हैं। काफ़ी मजबूत डोमेक्स चैसी फ्रेम के ऊपर इसको बनाया गया है। 12 वोल्ट की आपको यहाँ पर एक बैटरी मिलती है। 18 लीटर का आपको एड ब्लू टैंक मिलता है। 60 लीटर का मिलेगा आपको यहाँ पर डीजल टैंक, जो कि प्लास्टिक पॉलीमर मटेरियल से बनाया गया है। बात करते हैं दोस्तों इसके पीछे के सस्पेंशन की। यहाँ पर आपको सस्पेंशन जो मिलता है grease free semi elliptical laminated leaf spring suspension आपको पीछे मिलता है। इसी तरह का सस्पेंशन आपको सामने भी मिलता है, लेकिन सामने आपको मिल जाता है हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर और ARB जैसी चीज़ें, जो कि आपकी कंफर्टेबिलिटी को काफ़ी बढ़ा देती हैं। 195 mm का काफ़ी बेहतरीन आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, जिससे कि आप ऊबड़ खाबड़ रास्तों में आसानी से निकल सकते हैं, क्योंकि टिप्पर का काम होता है पत्थरों का, गिट्टियों का, बजरी का, सीमेंट वीमेंट इधर उधर ले जाने ला जाने का, तो इसलिए ऊबड़ खाबड़ रास्तों पर ये गाड़ी आसानी से निकल सकती है। पीछे भी आपको काफ़ी खूबसूरत टेल लैंप्स मिलते हैं एलईडी के साथ में। दोस्तों इस गाड़ी की अगर हम प्राइसिंग की बात करें तो इंदौर में इसकी जो कीमत है वो लगभग तेरह लाख पैंसठ हज़ार रुपये के आसपास है, जिसके अंदर आप इसके अंदर पीटीओ और केबिन विद चैसिस ये पूरा का पूरा आपको यहाँ पर मिल जाता है। दोस्तों बात करते हैं BS6 की एक नई यूनिट की, जो कि यहाँ पर आपको मिलती है एग्जॉस्ट आफ्टर ट्रीटमेंट यूनिट, जिसका मतलब ये होता है कि इंजन से निकलने वाली जो रासायनिक गैसें और धुआं रहता है उसको ये जो यूनिट है ये पूरा का पूरा प्यूरिफाई करती है, जिससे कि हमारी गाड़ियाँ बन जाती हैं BS6 के जो पॉल्यूशन के जो एमिशन नॉर्म्स है उनके अनुरूप, और हमारी गाड़ी बिल्कुल पॉल्यूशन रहित बन जाती है। दोस्तों यहाँ पर आपको 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है इस गाड़ी के अंदर, जिससे आपको लगभग 37% की चढ़ाव चढ़ने की क्षमता यहाँ पर मिल जाती है। साढ़े आठ से 9 किलोमीटर प्रति लीटर डीजल के अंदर आपको इसका जो है माइलेज वो यहाँ पर मिल जाएगा। 10.5 मीटर के अंदर ये गाड़ी टर्न हो जाती है काफ़ी ईजीली और काफ़ी बेहतरीन गाड़ी है दोस्तों, जिसके अंदर आपको 2.8 क्यूबिक मीटर की कैपेसिटी वाला यहाँ पर आपको पीछे जो इसका स्पान है वो मिल जाता है। केबिन के अंदर तीन लोगों की बैठने की व्यवस्था होती है, एक ड्राइवर और दो उसके साथी। काफ़ी स्पेशियस और काफ़ी वर्क थ्रू स्पेस वाला यहाँ पर आपको केबिन मिलता है। केबिन के अंदर आपको काफ़ी सारे जो है यूटिलिटी स्पेस वगैरह भी मिलते हैं। ड्राइविंग सीट को आप चार तरह से एडजस्ट कर सकते हैं। ड्राइविंग के कंफर्ट को ध्यान में रखते हुए काफ़ी फैब्रिक अपहोल्स्ट्री के साथ में, मतलब काफ़ी अच्छे मटेरियल के साथ में इन सीट्स को यहाँ पर बनाया गया है। दोस्तों गाड़ी के अंदर आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिलते हैं। यहाँ पर आपको पावर स्टीयरिंग मिलता है, टिल्ट विद टेलीस्कोपिक फंक्शन के साथ में आता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं हम इसके स्टीयरिंग के और फीचर की। स्टीयरिंग के ऊपर यहाँ पर आपको हॉर्न वगैरह मिल जाता है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की अगर बात करें तो वेलकम करती हुई आइसर की screen, fuel coaching, IDIS और काफ़ी सारी इंफॉर्मेशंस यहाँ पर आपको शो होती हैं, टेम्परेचर और odometer, trip meter, engine RPM वगैरह वगैरह जो हर गाड़ी के अंदर शो होती हैं। काफ़ी पेपी, काफ़ी स्पोर्टी टाइप का आपको यहाँ पर स्टीयरिंग मिलता है। पावर स्टीयरिंग है, ऑब्वियसली आप इसको ईजीली रोटेट करके अपनी गाड़ी को ड्राइव कर सकते हैं। साथ ही आपके मनोरंजन के लिए यहाँ पर मिल जाता है म्यूजिक सिस्टम। आपके मोबाइल को चार्ज करने के लिए यहाँ पर आपको मिलता है mobile charging, M booster technology, जिससे कि आपको फ्यूल की जो एफिशिएंसी है, ऑप्टिमम माइलेज आपको यहाँ पर मिल सके। दोस्तों इस गाड़ी के अंदर 310 mm का single plate dry friction type clutch का भी यूज किया गया है। ब्रेक्स आपको मिलते हैं यहाँ पर, हाइड्रोलिक ब्रेक्स और ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं दोस्तों। गाड़ी के अंदर छोटा सा एक हाइब्रिड गियर शिफ्ट लीवर मिलता है जो कि मेरे लगभग एक पाम के बराबर का है, जिसको इजीली आप एक कार की तरह हैंडल करके ऑपरेट कर सकते हैं। 12 वोल्ट के इलेक्ट्रिकल कनेक्शन के साथ में ये गाड़ी आती है। सीट बेल्ट वगैरह भी मिल जाती हैं। पीछे आपको यहाँ पर एक विंडो भी मिलता है और एक आपको फायर एक्सटिंग्विशर वगैरह भी यहाँ पर मिल जाता है। तो दोस्तों एक कम समय के अंदर मैंने इस टिप्पर के बारे में आपको सारी की सारी डिटेलिंग बताने की कोशिश की है। यहाँ पर आपको वारंटी मिलती है दो साल या अनलिमिटेड किलोमीटर्स की ऑन व्हीकल और तीन साल आपको ड्राइव लाइन के ऊपर वारंटी भी आइशर की तरफ से मिल जाती है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अगर आपको कोई सुझाव है तो मुझे कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी करना ना भूलें। तो दोस्तों आज के लिए इतना, फिर मिलता हूँ किसी नए वीडियो के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।